Welcome to coding junction. मैं अभय कुमार आपके लिए लेकर के आया हूँ न्यू वीडियो, जहां पर आज हम देखने वाले हैं TryHackMe का सिक्स पार्ट, जिसमें हम cyberlens रूम को सॉल्व करने वाले हैं। यहाँ पर अगर आप cyber security and ethical hacking से रिलेटेड प्रैक्टिकली वीडियोस देखना चाहते हैं तो अभी हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप ethical hacking exclusive course join करना चाहते हैं या फिर advance penetration testing pen 200 जैसे एडवांस कोर्सेज में इनरोल करना चाहते हैं तो नीचे दिए गए नंबर पर कांटेक्ट करके इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं एंड आप इनरोल कर सकते हैं। ethical hacking सीखने के लिए अभी हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे पहले हम क्या करेंगे, अपने क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेंगे यहाँ पर। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारा TryHackMe ओपन है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर यहाँ रूम्स में जाकर हम सर्च कर लेते हैं cyberlens. तो हम स्क्रॉल डाउन करेंगे थोड़ा सा, तो आप देख सकते हैं कि ये मशीन यहाँ पर हमारी आ चुकी है cyberlens. तो हम क्या करेंगे, इसे यहाँ से स्टार्ट मशीन कर लेंगे एंड आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक मिनट के अंदर हमें हमारी आईपी यहाँ पर शो होगी। तो जब तक ये आईपी यहाँ पर शो होती है तब तक हम रिकॉर्डेड कोर्स के बारे में जान लेते हैं। तो हमारी coding junction dot in website पर विजिट करके आप कोर्सेज में जा करके इन कोर्सेज में इनरोल कर सकते हैं, जो कि लाइव कोर्स से काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में आपको मिल जाते हैं। यहाँ पर अलग अलग मॉड्यूल के हिसाब से कोर्स बनाए हुए हैं, तो आप इनमें इनरोल कर सकते हैं। एंड अगर आप फुल कोर्स ethical hacking का ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप इस कोर्स पर क्लिक करके इसे ज्वाइन कर सकते हैं, जिसके अंदर आपको ग्लोबली वेरीफाइड सर्टिफिकेट भी प्रोवाइड किया जाएगा एंड आपको प्रीमियम टूल्स भी प्रोवाइड किए जाएंगे। तो आप यहाँ से इन कोर्सेज को अपने हिसाब से ज्वाइन कर सकते हैं। एंड अभी हम चल करके देख लेते हैं TryHackMe पर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारी टारगेट आईपी हमें मिल चुकी है। हम क्या करते हैं, सबसे पहले इसका वीपीएन कनेक्ट कर लेते हैं। तो हम यहाँ से अपना टर्मिनल ऑन कर लेंगे एंड इसे जूम करेंगे and CD downloads CD downloads में जाएंगे, एलएस करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि ये रहा हमारा वीपीएन। इसको कनेक्ट कैसे करना है, सूडो ओपन वीपीएन और वीपीएन का नाम दे देना है और एंटर करना है, पासवर्ड देंगे। एंड आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इनिशियलाइजेशन सीक्वेंस कंप्लीटेड लिखा हुआ शो हो गया है। इसका मीन्स कि हमारा वीपीएन यहाँ पर कनेक्ट हो चुका है। एंड आप यहाँ से भी देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारी वीपीएन की आईपी शो हो रही है। तो ऐसे आप पता लगा सकते हैं कि आपका वीपीएन यहाँ पर कनेक्ट हो चुका है। एंड अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो हमारी टारगेट आईपी हमें मिली थी इसको कॉपी करके हम सबसे पहले हमारा जो काम होता है वो एनमैप का स्कैन रन करना होता है। तो हम यहाँ पर लिखेंगे एनमैप और आईपी को पेस्ट करेंगे, एंटर करेंगे एंड वेट करेंगे हम यहाँ पर जब तक कि हमें पोर्ट्स नहीं बता देता है। तो यहाँ पर ये बता रहा है कि हाइफन कैपिटल पी एन का यूज़ लीजिए, तो हम यहाँ पर हाइफन पी कैपिटल एन का यूज़ लेते हैं और वेट करते हैं। हम यहाँ पर एंटर करके देख लेते हैं। तो यहाँ पर टू परसेंट डन हुआ है एंड हम एक एनमैप का स्कैन इन डेप्थ भी यहाँ पर रन कर देते हैं। तो हम एनमैप लिखेंगे, एनमैप आईपी देंगे, hyphen S capital V hyphen S capital C hyphen S V for service version hyphen S C for script. तो हम यहाँ पर एंटर करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर भी हमसे हाइफन पी स्मॉल एन के लिए बोल रहा है, तो हम यहाँ पर hyphen capital P small N और एंटर करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 39% डन हो चुका है। एंड पिछले टर्मिनल पर जा करके देख लेते हैं यहाँ कितना परसेंट डन हुआ। तो यहाँ 36% डन हुआ है, तो वेट करेंगे हम थोड़ा सा और। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एनमैप का स्कैन हमारा कंप्लीट हो चुका है एंड हमारा रिजल्ट भी यहाँ पर आ चुका है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर पोर्ट 80 ओपन है, 135, 139, 445, 3389, ये पोर्ट्स हमारी यहाँ पर ओपन दिखा रहा है। एंड आपको यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ यहाँ पर शो कर रहा है। इसका मीन्स कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ओएस विंडोज़ है, यहाँ पर जो ओएस जो यूज़ हो रहा है वो विंडोज़ का हो रहा है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर अपाचे का वर्जन दिखा रहा है हमें एंड यहाँ पर हमें किसी सर्विस का वर्जन शो नहीं कर रहा है। तो हम क्या करते हैं, एक बार इस आईपी को अपने गूगल पर सर्च कर लेते हैं। इसको यहाँ से काट देते हैं एंड इस आईपी को यहाँ से कॉपी करके न्यू टैब में पेस्ट करते हैं और एंटर करते हैं। एंड आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इसका वेब पेज यहाँ पर हमें शो हो रहा है। सबसे पहले हम क्या करते हैं कि इसको कॉपी करके गो बस्टर को हम यहाँ पर रन कर देते हैं, ताकि अगर कोई हिडन डायरेक्टरी यहाँ पर हो तो वो हमें शो हो जाए। तो हम क्या करेंगे, लिखेंगे go buster D I R hyphen U for U R L hyphen W for word list. तो वर्ड लिस्ट का पाथ दे देते हैं, user share word list and dirbuster, and यहाँ से हम medium two point three point medium dot T X T इसको सिलेक्ट कर लेते हैं और एंटर करते हैं। यहाँ पर इस स्कैन को हम यहाँ पर रन होने देते हैं। यहाँ पर जो भी डायरेक्टरीज हमें मिलेंगी वो हमें शो करेगा। तब तक हम क्या करते हैं कि यहाँ पर एन्यूमरेशन परफॉर्म करते हैं। यहाँ पर हम देखते हैं कि यहाँ पर क्या क्या इन्फॉर्मेशन हमें मिल रही है। और आप देख सकते हो कि यहाँ पर कोई वर्जन तो अभी शो नहीं कर रहा है, तो हम क्या करते हैं इसके व्यू सोर्स पेज कर लेते हैं एंड यहाँ पर हम फाइंड करने की कोशिश करते हैं। यूज़र पास कोई भी यहाँ पर बता नहीं रहा है, तो हम क्या करते हैं स्क्रॉल डाउन करके देखते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक हमें यूआरएल शो कर रहा है H T T P cyberlens dot T H M और कॉलन यहाँ पर पोर्ट बता रहा है। कॉलन दे करके क्या बता रहा है, हमें पोर्ट बता रहा है, लेकिन ये पोर्ट हमें यहाँ पर एनमैप के स्कैन के अंदर नहीं मिली थी। यहाँ पर अगर हम देखें, इस टैब को क्लोज करते हैं यहाँ से, सिक्स वन ट्रिपल सेवन यहाँ पर हमें पोर्ट शो नहीं हुई है। हमने जबकि S V S C in depth scan किया, यहाँ पर शो नहीं कर रहा है। तो हम क्या करते हैं, एक बार इस पोर्ट को सिक्स वन ट्रिपल सेवन को I P के आगे डाल करके देख लेते हैं। कॉलन लगा करके सिक्स वन ट्रिपल सेवन और एंटर करके देखते हैं यहाँ पर क्या इन्फॉर्मेशन हमें मिल रही है। तो यहाँ पर welcome to the Apache टीका 1.17 सर्वर, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस सर्विस के यहाँ पर टीका नाम की सर्विस का वर्जन भी हमें शो कर रहा है। तो हम इसे यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। इसको कॉपी करके हम इसका एक्सप्लॉइट चेक कर लेते हैं कि इसका एक्सप्लॉइट यहाँ पर अवेलेबल है या नहीं। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर एक न्यू टैब ओपन करेंगे एंड एम एस एफ कंसोल को यहाँ पर स्टार्ट कर देंगे। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एम एस एफ कंसोल स्टार्ट हो चुका है। तो अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पर सर्च कर लेंगे उस वर्जन को। तो एंटर जैसे ही करेंगे इसको लिख करके, तो आपको यहाँ पर एक एक्सप्लॉइट दिखा रहा है, जिसमें आपको दिखा भी रहा है कि एक्सप्लॉइट और ये विंडोज़ के लिए ही अवेलेबल है। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर इसको यूज़ ले करके देख लेते हैं। जब तक यूज़ नहीं लेंगे तब तक हमें पता भी नहीं चलेगा। तो हम यूज़ ज़ीरो करेंगे, ऑप्शंस कर लेते हैं। ऑप्शंस जैसे ही किया यहाँ पर, तो स्क्रॉल अप करके देखते हैं क्या क्या इन्फॉर्मेशन हमसे मांग रहा है। तो यहाँ पर हमसे आर होस्ट मांग रहा है, तो हम क्या करेंगे यहाँ पर, तो आर होस्ट में हम सेट कर देते हैं यहाँ पर target IP R host, target IP को हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं, पेस्ट करेंगे एंड सेट आर पोर्ट क्या थी हमारी सिक्स वन ट्रिपल सेवन जो हमें उसके अंदर से मिली थी। एंड इसके बाद में हमें एल होस्ट, एल होस्ट अगर हम चेक करें यहाँ पर, तो I F config कर लेते हैं हम यहाँ पर। तो टनल जीरो की हमें आईपी देनी है, ये वाली जो आईपी आ रही है हमें अपनी नहीं देनी है, हमें वीपीएन की आईपी देनी है। तो सेट एल होस्ट, तो ये देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारी आईपी शो कर रही है, तो हम इसी को दे देते हैं ten dot four dot eighty three dot twenty और एंटर करते हैं। एंड इसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पर केवल रन लिख करके एंटर करेंगे एंड वेट करेंगे हम यहाँ पर। तो आप देख सकते हो कि मीटर पीटर का एक्सेस हमें यहाँ पर मिल चुका है। तो अभी हम क्या करेंगे, यहाँ से शेल लेने का ट्राई करते हैं। तो हमें यहाँ पर शेल मिल भी चुका है। तो अभी हम यहाँ पर हु एम आई करके देख लेते हैं कि अभी हम हैं क्या। तो यहाँ पर cyberlens दिखा रहा है, तो हम क्या करेंगे, C D space dot dot slash dot dot दो डायरेक्टरी बैक जाएंगे एंड डी I R करके देख लेते हैं यहाँ पर कि क्या क्या फाइल्स हमें शो कर रहा है। तो यहाँ पर हमें यूजर्स शो कर रहा है, तो हम यूजर्स के अंदर जाएंगे, सी डी यूजर्स एंटर करेंगे। तो यूजर्स के अंदर हम आ चुके हैं। अभी हम डी I R करेंगे। डी I R जैसे ही किया तो हमें यहाँ पर cyberlens दिखा रहा है, तो हम इसके अंदर जाएंगे cyberlens. तो cyberlens के अंदर हम आ चुके हैं, डी I R करेंगे। तो डी I R जैसे ही किया तो विंडोज़ के अंदर मोस्टली जो हमारे फ्लैग्स होते हैं वो कहाँ पर होते हैं, डेस्कटॉप पर। तो हम क्या करेंगे, सी डी डेस्कटॉप एंटर करेंगे एंड डेस्कटॉप पर आकर के डी I R करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि user dot T X T हमें यहाँ पर मिल चुका है। तो अभी हम क्या करेंगे, कैट से इसको ओपन कर लेंगे, cat user dot T X T. तो यहाँ पर कैट यहाँ पर वर्क नहीं कर रहा, तो हम क्या करेंगे, दूसरी कमांड का यूज़ लेंगे, type and user dot T X T enter करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि हमें यहाँ पर पहला फ्लैग हमें मिल चुका है, तो हम इसे कॉपी करके वहाँ पर सबमिट कर देते हैं। तो इसे सबमिट कर लेते हैं जल्दी से। तो आप देख सकते हैं कि ये हमारा आंसर करेक्ट था। एंड अभी हम क्या करेंगे, कि एडमिन फ्लैग को हमें फाइंड करना है। तो हम क्या करेंगे, एडमिन की हमें राइट्स भी लेने होंगे, उसकी पावर भी लेनी होगी। तो उसके लिए मैं आपको यहाँ पर इजी वे बताता हूँ। सबसे पहले हम इसे कंट्रोल सी से बैक आ जाएंगे, येस लिखेंगे और इसको क्या करते हैं हम बैकग्राउंड में रन कर देते हैं इस सेल को। तो यहाँ पर हमारा बैकग्राउंड सेशन क्या बता रहा है, फोर सेशन है हमारा, तो इसे आप लोगों को याद रखना है। एंड इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर करेंगे search multi recon local exploit suggester. And अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे। यहाँ से हमारी यहाँ पर कमांड मिस्टेक हुई है, तो हम यहाँ पर अप एरो करेंगे एंड एस लगा करके एंटर करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारा एक एक्सप्लॉइट आ चुका है, जो कि क्या करेगा कि लोकल एक्सप्लॉइट को सजेस्ट करेगा। तो यहाँ पर आपको दिखा भी रहा है कि मल्टी में यूज़ होगा, यानी कि ये सभी के लिए यूज़ है, यानी कि विंडोज़ में भी हमारे काम आ जाएगा। हम यहाँ पर करेंगे यूज़ ज़ीरो, एंटर करेंगे, ऑप्शंस कर लेते हैं यहाँ पर। ऑप्शंस जैसे ही किया यहाँ पर हमें क्या करना है कि केवल सेशन आईडी को यहाँ पर दे देना है। तो सेशन आईडी कैसे चेक करते हैं, तो हम यहाँ पर लिखेंगे सेशन हाइफन आई। तो यहाँ पर आपको दिखा रहा है, यहाँ पर थ्री दिखा रहा है, तो चलिए हम इसी को दे देते हैं यहाँ पर। तो हम यहाँ पर लिखेंगे सेट, सेशन को कॉपी करके पेस्ट करते हैं एंड सेशन नंबर क्या है हमारा थ्री। एंड इसके बाद में हम क्या करते हैं यहाँ पर रन, तो रन करेंगे एंड वेट करेंगे, इसको जितने भी लोकल एक्सप्लॉइट मिलेगा वो हमें यहाँ पर ला करके शो करेगा। एंड आप यहाँ पर देख भी सकते हैं कि कलेक्टिंग हो रही है यहाँ पर लोकल एक्सप्लॉइट्स की, तो वेट करना है हमें यहाँ पर। तो यहाँ पर इसने अपना आउटपुट शो कर दिया है, तो हम ऊपर करेंगे। तो स्क्रॉल अप करके यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो जो ग्रीन दिखा रहा है इनसे ये वल्नरेबल है। एंड आपको यहाँ पर दिखा भी रहा है कि टारगेट इज वल्नरेबल। तो हम क्या करते हैं कि पहले को ही यहाँ पर कॉपी कर लेते हैं एंड इनके थ्रू भी आप प्रिविलेज एस्केलेशन परफॉर्म कर सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, फर्स्ट वाले को यहाँ पर कॉपी कर लेते हैं, तो कॉपी करते हैं एंड इसके बाद में हम क्या करेंगे, यूज़ पेस्ट करेंगे एंड एंटर करेंगे। तो यहाँ पर हमारा ये सिलेक्ट हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर सिलेक्ट हो चुका है। अभी हम ऑप्शंस कर लेते हैं यहाँ पर ऑप्शंस, एंड ऑप्शंस में अगर आप आए तो यहाँ पर आपको दिखा रहा है कि एल होस्ट आपको सेट करना है और आपको सेशन आईडी यहाँ पर सेट करनी है। तो हम क्या करेंगे, सेट, तो हम यहाँ पर सेट कर देते हैं सेट सेशन, और सेशन नंबर हमारा क्या था थ्री, तो हम थ्री लिखेंगे यहाँ पर। एंड इसके बाद में एल होस्ट में हमारी ये लोकल आईपी है, लेकिन हमें वीपीएन की आईपी देनी होती है। जब भी हम वीपीएन के थ्रू किसी मशीन को कनेक्ट करके सॉल्व कर रहे होते हैं तो हमें वहाँ पर अपने वीपीएन की आईपी देनी होती है। तो हम यहाँ पर करेंगे सेट एल होस्ट एंड ये रही हमारी वीपीएन की आईपी, तो हम इसे यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। तो इस वीपीएन की आईपी को हम यहाँ पर एंटर कर देते हैं, तो ten dot four dot eighty three dot twenty enter. And इसके बाद में हम ऑप्शंस करके चेक कर लेते हैं एक बार ऑप्शंस। तो आप देख सकते हैं कि हमारी एल होस्ट में आईपी सेट हो चुकी है एंड सेशन में हमारा थ्री यहाँ पर सेट हो चुका है। अभी हमें क्या करना है, रन लिखना है।
रन लिख करके एंटर करेंगे एंड आपको वेट करना है। तो टाइम आउट दे दिया, हम दोबारा से रन लिख करके एंटर करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर भी इसने हमें मीटर पीटर का एक्सेस दे दिया है। अभी हम क्या करते हैं, यहाँ पर शेल ले लेते हैं। सबसे पहले इसका शेल लिख करके एंटर करेंगे एंड शेल आ चुका है। अभी हम क्या करते हैं कि यहाँ पर हु एम आई करके देख लेते हैं कि हमें रूट की परमिशन मिली है या नहीं मिली है। तो आप देख सकते हैं कि एंटी अथॉरिटी सिस्टम यहाँ पर हमें शो कर रहा है, यानी कि विंडोज़ में एंटी अथॉरिटी सिस्टम यानी कि एडमिन की परमिशन। आपको लिनक्स के अंदर रूट दिखाता था प्रिविलेज एक्सक्लेशन करते वक्त जब आप हु एम आई करते थे, एंड यहाँ पर आपको क्या दिखाता है विंडोज़ में एंटी अथॉरिटी सिस्टम। तो इसके थ्रू आप समझ सकते हैं कि आपके पास एडमिन के राइट्स आ चुके हैं, एडमिन की परमिशन आ चुकी है। तो अभी हम क्या करेंगे, C D dot dot slash dot dot enter करेंगे एंड दो डायरेक्टरी बैक आ चुके हैं। तो अभी हम क्या करेंगे, C D users slash administrator enter करेंगे। तो हम इसके अंदर आ चुके हैं, डी I R करेंगे। तो जैसा कि मैंने अभी आपको बताया भी था कि जो हमारे फ्लैग्स होते हैं वो डेस्कटॉप पर होते हैं, तो हम सी डी डेस्कटॉप करेंगे, डेस्कटॉप, तो डी I R कर लेते हैं यहाँ पर। एडमिन डॉट टी एक्स टी हमें यहाँ पर ये फ्लैग मिल चुका है। तो अभी हम क्या करेंगे, इसे टाइप से ओपन कर लेंगे, admin dot T X T enter. तो आप देख सकते हैं कि ये फ्लैग भी हमें यहाँ पर मिल चुका है। इसे कॉपी करेंगे एंड जल्दी से इसको यहाँ पर सबमिट कर देते हैं, ये एक्सपायर होने वाली है, एंड सबमिट करते हैं यहाँ पर। तो आप देख सकते हैं कि ये मशीन यहाँ पर सॉल्व हो चुकी है cyberlens, जिसके अंदर आपको विंडोज़ के एक्सप्लॉयटेशन देखने को मिला एंड उसमें एडमिन राइट्स कैसे ले सकते हैं वो भी आपको देखने को मिला। तो सबसे पहले हम इसको मिनिमाइज़ कर देते हैं एंड इसे भी मिनिमाइज़ कर देते हैं यहाँ पर। तो उम्मीद करता हूँ कि ये जो अटैक्स हमने यहाँ पर परफॉर्म किए वो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गए होंगे एंड विंडोज़ का एक्सेस कैसे ले सकते हैं एंड उस पर एडमिन राइट्स कैसे ले सकते हैं वो भी आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। एंड ये वीडियो केवल educational पर्पस है, इसका कोई भी मोटिव किसी को हार्म करना नहीं है। अगर आप cyber security and ethical hacking exclusive course join करना चाहते हैं तो नीचे दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट करके इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। एंड आप एडवांस पेनेट्रेशन टेस्टिंग 200 जैसे एडवांस कोर्सेज में इनरोल करना चाहते हैं तो नीचे दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट करके इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं एंड आप इनरोल कर सकते हैं। आप पूरे कोर्स में से कोई अलग मॉड्यूल ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप हमारी coding junction dot in website पर विजिट करके इन कोर्सेज को इनरोल कर सकते हो, जहां पर आपको अलग-अलग मॉड्यूल देखने को मिल जाते हैं। अपने हिसाब से आप इन्हें इनरोल कर सकते हैं। अगर आप पूरा कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं रिकॉर्डेड तो आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें आपको ethical hacking के सभी अटैक्स प्रैक्टिकली सिखाए गए हैं। तो उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। ethical hacking सीखने के लिए अभी हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.